इस वीडियो में आपको मैं बताने जा रहा हूँ what is short selling, short selling क्या होता है। देखिए, जो बहुत सारे जो बिगिनर्स होते हैं ना Stock Market में, उनको नहीं पता है कि Stock Market में पैसा कमाने के बहुत सारे तरीके हैं और Short Selling क्या, ये भी, ये तो बिगिनर्स को बिल्कुल भी पता नहीं होता, ठीक है। तो इस वीडियो में आपको मैं अच्छे से बताऊंगा कि Short Selling क्या है। तो देखिए, जब भी Stock Market नीचे गिरता है तो बिगिनर्स को क्या लगता है कि नहीं, ये राइट टाइम नहीं है Stock Market में trading करने का, स्टॉक का प्राइस नीचे जा रहा है, मतलब कि अब हमको यहाँ पे लॉस होगा। लेकिन ऐसा नहीं होता। जो भी बड़े-बड़े लोग होते हैं जिनको नॉलेज होता है Stock Market का, जो trading करते हैं बहुत टाइम से, उनको पता होता है कि जब भी Stock Market जब नीचे गिरता है वो एक टाइम रहता है कि यहाँ पे सबसे ज्यादा पैसा कमाने का। जिनको नॉलेज होता है वो क्या करते हैं कि जब भी Stock Market नीचे गिरता है तब वहाँ पे उन लोग शॉर्ट ऑर्डर लगाते हैं। शॉर्ट ऑर्डर लगाने के बाद में उनको वहाँ पे प्रॉफिट होता है। तो देख लीजिए, ये समझ लीजिए कि Short Selling एक ऑर्डर है, ये ऑर्डर को तब लगाया जाता है जब शेयर का प्राइस ऊपर से नीचे गिरता है। तब देखिए यहाँ पे आप एक होता है नॉर्मल trading होता है। नॉर्मल trading में आप क्या करते हैं, फर्स्ट आप शेयर को बाय करते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं, सेकंड आप शेयर को सेल करते हैं। मान के चलिए कि हंड्रेड रुपीज किसी शेयर का प्राइस चल रहा है, तो आपने वहां पे बाय किया, उसके बाद में जो शेयर का जो प्राइस है हंड्रेड एंड फाइव रुपीज चले गया, तब वहां पे आपने उसको सेल किया, तो यहाँ पे आपका जो फाइव रुपीज का है वो प्रॉफिट हो गया। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि प्राइस आपने हंड्रेड में परचेज किया, हंड्रेड एंड फाइव के, मतलब लो में प्राइस, लो में शेयर का परचेज किया आपने और हाई गया तो यहाँ पे सेल किया, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो Short Selling होता है, Short Selling में उल्टा होता है। Short Selling में क्या होता है कि पहले आप यहाँ पे शेयर्स को सेल करते हैं, फिर यहाँ पे आप शेयर्स को बाय करते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए, जैसे शेयर का प्राइस अभी हंड्रेड रुपीज चल रहा है, तो यहाँ पे आप जो हंड्रेड रुपीज में आप यहाँ पे सेल का ऑर्डर लगाएंगे और यहाँ पे बाय का ऑर्डर आप यहाँ पे नाइन्टी फाइव या नाइन्टी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, अगर ये शेयर का प्राइस हंड्रेड से ऊपर जाएगा तो यहाँ पे Short Selling में आपको लॉस होगा। अगर ये शेयर का प्राइस हंड्रेड रुपीज से नीचे आता है, जैसे नाइन्टी फाइव या नाइन्टी आता है, तब यहाँ पे आपको Short Selling में आपको प्रॉफिट होगा। तो यहाँ पे क्या होता है, हाई में आप परचेस कर रहे हैं और यहाँ पे लो पे आप सेल कर रहे हैं। अब Short Selling का मतलब आपको बता देता हूँ, you you sell stock expecting stock price will go down. मतलब Short Selling का सीधा सीधा मतलब यही है कि आपको लग रहा है कि शेयर का जो प्राइस है, किसी भी स्टॉक का प्राइस है, वो नीचे गिरेगा। जब भी आप ये, जब भी, जब, जब भी आप trading करते हैं, नॉर्मल trading हो गया, Short Selling हो गया, तो आप हमेशा एक चीज याद रखिएगा, आपको नॉर्मल trading करना है कि Short Selling करना है। तो वहां पे जब भी आप trading करेंगे, आपके टर्मिनल में ये ऑप्शन रहेगा, Short Selling का ऑप्शन रहेगा, सेल पहले करना चाहते हो कि आप बाय करना चाहते हो, तो वहाँ पे बाय एंड सेल दोनों का ऑप्शन रहेगा। अगर आपको लगता है कि शेयर का प्राइस नीचे गिरेगा, तब वहाँ पे आप Short Selling करके वहाँ पे सेल का ऑर्डर आप पहले लगा सकते हैं, ठीक है। अब नॉर्मल trading में क्या होता है, you buy first expect stock price will go up. मतलब नॉर्मल trading में आपको लगता है कि शेयर का प्राइस ऊपर जाएगा और Short Selling में आपको लगता है कि शेयर का प्राइस ऊपर से नीचे आएगा।
और Short Selling में आप क्या करते हैं, sell high and buy low. High में सेल करते हैं और बाय में लो में बाय करते हैं। लेकिन नॉर्मल trading में आप लो में बाय करते हैं और हाई में सेल करते हैं। तो चलिए मैं इसको मैं एक एग्जांपल के थ्रू आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। मान के चल लीजिए कि एबीसी कंपनी है, एबीसी का थाउजेंड रुपीज शेयर प्राइस चल रहा है, ठीक है, hundred thousand rupees share price चल रहा है। आपने हंड्रेड शेयर अभी परचेज किया, उसका हंड्रेड शेयर परचेज किया है, तो यहाँ पे शॉर्ट सेल कर दिया आपने हंड्रेड शेयर। ये हंड्रेड शेयर आपने शॉर्ट सेल किया, तो आपको क्या लग रहा है कि देखिए अभी तो शेयर का जो प्राइस था थाउजेंड रुपीज चल रहा था ना, ये अभी थाउजेंड रुपीज चल रहा है, आपको लग रहा है शेयर का प्राइस नीचे जाएगा, तो आपको नीचे जाएगा लग रहा है, तो आपने यहाँ पे शॉर्ट सेल किया, यहाँ पे आपने थाउजेंड रुपीज का जो यहाँ पे था थाउजेंड रुपीज में आपने आप सेल का, जैसे शेयर का प्राइस नीचे जा रहा है नीचे जा रहा है, मान के चल लीजिए कि नाइन हंड्रेड रुपीज में आपने बाय का ऑर्डर लगाया, तो थाउजेंड रुपीज में आपने यहाँ पे सेल का ऑर्डर लगाया और यहाँ पे आपने नाइन हंड्रेड रुपीज में आपने बाय का ऑर्डर लगाया। ये जो यहाँ पे जो थाउजेंड रुपीज से नाइन हंड्रेड रुपीज का जो डिफरेंस होगा, जो हंड्रेड रुपीज का जो डिफरेंस होगा, वो आपका प्रॉफिट होगा। समझ सकते हैं यहाँ पे हंड्रेड रुपीज पर शेयर प्रॉफिट। तो आपने कितने शेयर किए थे, short sell hundred share, hundred share को आपने शॉर्ट किया था, तो यहाँ पे आपको आप कैलकुलेट कर लीजिए हंड्रेड शेयर इंटू हंड्रेड रुपीज के हिसाब से आपको यहाँ पे टेन थाउजेंड रुपीज का आपको यहाँ पे प्रॉफिट हो जाएगा। तो आपको समझ में आ गया होगा कि Short Selling क्या होता है। अब मैं आपको बता देता हूँ, intraday में जब भी आप Short Selling करते हैं तो एक चीज का आप हमेशा ध्यान रखें कि यहाँ पे intraday में जब भी आप trading कर रहे हैं, Short Selling कर रहे हैं, तो आपको इसे मॉर्निंग नाइन फिफ्टीन को मार्केट ओपन होता है और इवनिंग थ्री थर्टी को मार्केट बंद होता है। तो आपको यहाँ पे थ्री थर्टी से पहले आप वो शेयर को सेल करना है। जो भी आपने Short Selling का जो ऑर्डर लगाया हुआ है वहाँ पे आपको सेल करके इसको आपको बाय करना है। अगर आप ये चीज़ नहीं करोगे, सेल करके आप बाय नहीं करोगे, तो इसमें क्या है कि वो आपका ऑटोमेटिक आपका वो सेल हो जाएगा, वो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ऑटोमेटिक वो सेल हो जाएगा। लेकिन उसके लिए क्या है ना, आपको कुछ चार्जेस आपको स्टॉक एक्सचेंज को पे करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे मैं इसलिए आपको हमेशा यही सजेस्ट करूंगा कि आपको कोई एक्स्ट्रा चार्जेस पे करने की कोई जरूरत नहीं है। जब भी आप intraday में आप Short Selling कर रहे हैं तो आप इसे मॉर्निंग नाइन फिफ्टी में आप सेल करिए, ठीक है, और इवनिंग थ्री थर्टी होने से पहले आप इसे आप बाय कर लीजिए। एक चीज़ और, जो Short Selling जो trading होता है ना, वो intraday में ही होता है। कभी भी आप ये Short Selling का trading आप डिलीवरी में नहीं करते, ठीक है। हमेशा याद रखिएगा एक चीज़, Short Selling का जो ऑर्डर होता है वो हमेशा intraday में ही trading किया जाता है। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा Short Selling क्या है। इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you.